करोना को देखते हुए अज पहली बार पत्तना के मस्जीदों में जुमाय के नमाज होंगे हम आपको दिखाना चाहिए ये नदारा देखें किस तरह से ये बदली हुई वेवस्था है मस्जीद में प्रवेस केने से पहले आपको माज्ज तो लगाना ही होगा साथ ही साथ आपका टमपरेचर भी चेख होगा उसके बाद ही आप मस्जीद के अंदर जा सकते हैं ये बिल्कुल अपने आप में शायद नहीं वेवस्ता है और पत्ना के सभी मस्जीदों में वेवस्ता की गई है। पत्ना के कोतवाली थाने वाली मस्जीद में हैं देख सकते हैं किस तरीका टेमपरेचर का अच्छे खोड़ा है बच्चों को प्रतिबंद कर दिया गया है बुदूर के नहीं जा सकते हैं और फिलहाल जो लोग माक्स पहने हैं उन्हें ही यहां जाने की अनुमती होगी यह अ प्रतिबंद कर दिया गया है और फिलहाल यह पूरी वेवस्था चलेगी लगातार चलेगी मिशित वर्प आपने आप है आप यहां क्या कर रहे हैं तो आली मजुद के खादिम है क्या यहां टेमपरेचर सब दिकत नहीं है जो लोग माक्स टेहन के जाना है उन्हीं को जान कि तरीके से यह पूरी वेवस्था आप देख सकते हैं टेमपरेचर और माक्स आपको पहन पहले आपका टेमपरेचर नपेगा उसके बाद आप माक्स पहने तभी आप जा सकते हैं अन्य था आपको मजजीद के अंदर जाने की पर्मिशन नहीं होगी तो कोरोना को देखते हुए हैं आप मजजीद के अंदर से पर्मिशन नहीं कर सकते हैं कि मजजीद के खादिम है यहां तरीके से पूरी वेवस्ता आप देख सकते हैं तेमपरेचर और माक्स आपको पहन पहले आपका टेमपरेचर नपेगा उसके बाद माक्स पहने तभी आप जा सकते हैं अन्य था आपको मजजीद के अंदर जाने की पर्मिशन नहीं होगी तो कोरोना को देखते हैं मनिश्ट्री भूम का जो निर्देशता और बिहार सरकाई का जो निर्देशता उस निर्देशत के ताहाच पूरी तरह से पच्टना के मजजीद के वेवस्ता बदल गई है बि ना का सकते मांक्स पहने हुए हैं आप मजजीद के अंदर प्रवेस नहीं कर सकते हैं मनकुबालां पत्ना